हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है शुभम और स्वागत करूंगा आप सभी का हमारे चैनल शुभ कदम में। तो दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं कुछ ट्रेडिंग सेटअप्स के ऊपर जो कि अपकमिंग वीक के लिए मैंने फाइंड किए और जो कि मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। सभी स्क्रीनशॉट ये सेटअप्स के मैंने अपने INSTAGRAM हैंडल पे पोस्ट किए, लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। यहाँ पर मैं पूरी डिटेल एनालिसिस आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। ये सेटअप्स हमें कल इंट्राडे के लिए भी हेल्पफुल हो सकते हैं, साथ में स्विंग ट्रेडिंग के लिए भी यहाँ पर हम अच्छे से ट्रेड्स ले सकते हैं। तो क्या मेरे टारगेट्स एंड एंट्रीज होगी, क्या सेटअप ये पूरी यहाँ पर डिटेल एनालिसिस मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर अशोक लेलैंड का यहाँ पर चार्ट लगा हुआ है, बहुत ही सिंपल एनालिसिस है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये प्रीवियस वाला जो सपोर्ट है, यहाँ पर जो गैप क्रिएट होता था, थोड़ा सा अगर ये मैंने सपोर्ट नीचे लूंगा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर एक गैप क्रिएट हुआ था जो कि यहाँ पर सपोर्ट का काम कर रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर सपोर्ट लेकर प्राइस ने एक अच्छी सी ऊपर की तरफ मूव दिखाई थी। तो ऐसा ही अभी यहाँ पर प्राइस ने सपोर्ट लिया और यहाँ पर एक inverse head and shoulder pattern तैयार कर रहा है, बराबर है। यहाँ पर inverse head and shoulder pattern लगभग फॉर्म हो गया और उसका ब्रेकआउट भी हो गया है। तो यहाँ पर सिंपल सा हमें यहाँ पर क्या करना है, अगर कल प्राइस गैप अप भी खुलते या फिर गैप डाउन खुलते, ये 1 आवर का चार्ट है, 15 मिनट का टाइम फ्रेम हमें इंट्राडे के लिए खोलना है और अगर स्विंग करेंगे तो 1 आवर के कैंडल पे करेंगे। तो सिंपल सा हमें देखना है कि स्टॉक किस तरह से ओपन होता है। अगर ये गैप अप ओपन होता है और अच्छा सा बुलिश मोमेंटम रहता है मार्केट में, मतलब निफ्टी और बैंक निफ्टी भी बुलिश रहता है, तो सिंपल सा हमें कोई भी पुल बैक देखना है और ये पुल बैक हमें एज अ बाइंग अपॉर्चुनिटी लेना है। इतना सिंपल सा यहाँ पर सेटअप है। यहाँ पर एक इनवर्स हेड एंड शोल्डर बन रहा है और उसका ब्रेकआउट भी हो चुका है। सिर्फ हमें पुल बैक देखना है और यहाँ पर वो पुल बैक पर बाइंग करनी है अच्छी तरह से। तो इतना ही सिंपल सा सेटअप है। अभी अगला जो चार्ट है वो यहाँ पर है हिंदुस्तान पेट्रोल। हिंदुस्तान पेट्रोल में भी बहुत अच्छा प्राइस एक्शन बन रहा है। थोड़ा सा मैं आपको 4 आवर के टाइम फ्रेम में लेके चलता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये वाली जो रेजिस्टेंस लाइन है वहां पर अभी प्राइस जो है वो ट्रेड कर रही है। ये 4 आवर का टाइम फ्रेम मैंने खोला है और ये सिंपल सा रेड लाइन आपको रेजिस्टेंस लाइन दिख रहा है, बराबर है। और अगर हम 1 आवर की चार्ट पे चलेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक फॉलिंग वेज पैटर्न यहाँ पर बन रहा था। वेज पैटर्न का यहाँ पर आप ब्रेकआउट भी देख सकते हैं और यहाँ पर प्राइस जो है वो रेजिस्टेंस फेस कर रही है इस रेड वाली लाइन को। तो अगर कल मार्केट गैप अप के साथ में ओपन होता है तो यहाँ पर सिंपल, अदरवाइज ये रेंज में भी ओपन होता है, इस वाले रेड लाइन को अगर ब्रेक आउट कर देता है और अच्छे वॉल्यूम के साथ, अगर हम यहाँ पर वॉल्यूम इंडिकेटर अभी यहाँ पर मैंने लगाया नहीं है, तो सिंपल सा आप वॉल्यूम इंडिकेटर लगाएंगे, उसके साथ में 15 सेशंस का मूविंग एवरेज लगाएंगे, तो अगर ब्रेकआउट कैंडल वो मूविंग एवरेज को क्रॉस करके ऊपर क्लोज हो रही है ब्रेकआउट कैंडल का वॉल्यूम, तो यहाँ पर एक अच्छा सा ट्रेड बनेगा। तो सिंपल सा हमें क्या करना है, ब्रेकआउट के बाद में एक पुल बैक का यहाँ पर इंतजार करना है और पुल बैक पे बाइंग करनी है। तो सिंपल सा यहाँ पर भी एक अच्छा सा लॉन्ग के लिए ट्रेड बनेगा। यहाँ पर मेरा कोई भी शॉर्ट करने का यहाँ पर इरादा नहीं है, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक अच्छे से फॉलिंग वेज का यहाँ पर पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ है। सिर्फ ये यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, ये वाली जो रेड वाली लाइन है यहाँ पर वो रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। तो अच्छा सा स्विंग ट्रेड भी बन सकता है और यहाँ पर इंट्राडे ट्रेड भी बन सकता है। पर लॉन्ग के लिए ट्रेड लेते समय हमें सिर्फ निफ्टी और बैंक निफ्टी पे ध्यान रखना है। अगर कोई लॉकडाउन वाली न्यूज़ या फिर कोई भी न्यूज़ आ गई तो वो पूरे स्टॉक्स पे यहाँ पर इम्पैक्ट करेगा और यहाँ पर हम फॉल भी देख सकते हैं अगर लॉकडाउन की कोई न्यूज़ आ गई तो, क्योंकि corona cases time by time increase हो रहे हैं इस वजह से। अभी अगला जो स्टॉक है वो है TCS। TCS में भी बहुत यहाँ पर सिमिलर यहाँ पर पैटर्न बन रहा है। आप यहाँ पर थोड़ा सा देख सकते हैं कि ये वाला जो सपोर्ट है वो किस तरीके का, ये फिबोनाची सपोर्ट है। मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पर फिबोनाची लगा कर भी दिखा सकता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर 0.618 जो गोल्डन रेशो है यहाँ पर सपोर्ट आ रहा है। और ये सपोर्ट जब यहाँ पर प्राइस थी तब भी मैंने ये यहाँ पर सेटअप जो है वो अपने INSTAGRAM पे भी पोस्ट किया था और इस पे एक डिटेल वीडियो भी बनाया था। आप ये जाकर देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा यहाँ पर सेटअप बन रहा था, यहाँ पर बहुत ही अच्छा ट्रेड बन रहा था, यहाँ पर हमने ट्रेड भी किया। अभी भी हम यहाँ पर TCS को होल्ड कर रहे हैं क्योंकि अच्छा मोमेंटम है इस स्टॉक में। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी आने वाले वीक के लिए यहाँ पर सेटअप क्या बन रहा है। तो इसने यहाँ पर सपोर्ट लिया और एक अच्छा सा फॉलिंग चैनल पैटर्न बना रहा है। और फॉलिंग चैनल आप यहाँ पर देख सकते हैं कि रेजिस्टेंस पर है प्राइस, और रेजिस्टेंस पे प्राइस होने के बाद में प्राइस क्या करती है, अपने सपोर्ट को टच करने का ट्राई करती है। तो सिंपल सा आप यहाँ पर अगर 1 आवर का या फिर 15 मिनट का चार्ट खोलेंगे तो यहाँ पर राइजिंग वेज पैटर्न जो था उसको नीचे भी ब्रेकआउट कर दिया, इसका रिटेस्ट और एक अच्छा सा फॉल भी यहाँ पर देखने को मिला। तो सिंपल सा हमें क्या करना है, ये वाले जो लोज है जैसे जैसे ब्रेक्स होंगे तो सिंपल सा हमें क्या करना है, पुल बैक का इंतजार करना है और उस पुल बैक पे शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है। तो इतना सिंपल सा है, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि राइजिंग चैनल जो पैटर्न बन रहा था इसके रेजिस्टेंस पे थी प्राइस और रेजिस्टेंस के बाद में ये सपोर्ट पे आने का जरूर ट्राई करेगी। इस वजह से यहाँ पर अच्छे शॉर्ट्स के ट्रेड बनेंगे। अगर ये शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी नहीं दिखती, मतलब अगर ये जो रेजिस्टेंस लाइन है वो गैप अप ओपन होकर या फिर रेंज में ओपन होकर ये रेजिस्टेंस लाइन ब्रोक हो जाती है तो यहाँ पर एक अच्छा सा लॉन्ग के भी ट्रेड्स बनेंगे, क्योंकि यहाँ पर से जो स्टॉक है वो अच्छे मोमेंटम के साथ में ऊपर भागने का ट्राई करेगा। इस वजह से इसमें शॉर्ट का भी ट्रेड बन सकता है और लॉन्ग के भी ट्रेड्स यहाँ पर बन सकते हैं। अभी अगला जो स्टॉक है वो है ICICI bank. तो थोड़ा सा मैं 1 आवर का चार्ट खोलूंगा, यहाँ पर भी बहुत अच्छा प्राइस एक्शन यहाँ पर बन रहा है। थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पर दिखा दूँ, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये प्रीवियस हाई जो था, ये प्रीवियस हाई ये यहाँ पर सपोर्ट का काम करेगा, बराबर है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो हाईज है, मतलब यहाँ पर डबल टॉप पैटर्न बना था, तो इसका जो रेजिस्टेंस लाइन है अभी यहाँ पर ये सपोर्ट का काम करेगा। और यहाँ पर सपोर्ट लेकर प्राइस ने यहाँ पर एक inverse head and shoulder pattern बना दिया है और प्राइस ने क्लोजिंग कहाँ पर दी है, यहाँ पर, और एग्जैक्टली यहाँ पर एक फॉलिंग वेज का रेजिस्टेंस लाइन भी है। यहाँ इसका मतलब ये होता है कि अगर ये जो रेजिस्टेंस लाइन है ये कल ब्रेक हो जाती है या फिर ये इनवर्स हेड एंड शोल्डर की नेक लाइन ब्रेक हो जाती है, तो यहाँ पर भी ब्रेकआउट के बाद में पुल बैक पर एक अच्छी सी लॉन्ग की एंट्री ली जा सकती है। ये भी बहुत ही अच्छा और सिंपल सेटअप है ट्रेड करने के लिए, जरूर इस पे भी ध्यान रखिएगा। सिर्फ हमें यहाँ पर ये देखना है कि ब्रेकआउट होगा तो वो अच्छे वॉल्यूम के साथ में होना चाहिए और निफ्टी और बैंक निफ्टी बुलिश होने चाहिए। तो इतना अगर ये कंडीशंस अगर सेटिस्फाई होती है तो यहाँ पर एक अच्छा सा लॉन्ग का ट्रेड जरूर बनेगा। और अगर फ्यूचर में ये जो सपोर्ट लाइन है ये नीचे ब्रेक होती है तो एक अच्छा सा फॉल भी हम यहाँ पर देख सकते हैं। अगर ये ब्रेक आउट करने को यहाँ पर समझ लो कि यहाँ पर ब्रेकआउट ही नहीं हुआ तो यहाँ पर रिजेक्शन फेस करके प्राइस नीचे आएगी और ये वाली जो सपोर्ट लाइन है अगर यहाँ पर भी अच्छा सा बाइंग प्रेशर नहीं मिला तो यहाँ पर से वो ब्रेकडाउन करके और अच्छा सा यहाँ पर फॉल, ये जो फॉल है वो कंटिन्यू होते हुए हमें दिखाई देगा। तो यहाँ पर लॉन्ग की भी अपॉर्चुनिटीज बनेगी और अगर अगले वीक में इस वाले सपोर्ट को ब्रेक कर दिया प्राइस ने तो यहाँ पर शॉर्ट की भी अपॉर्चुनिटीज यहाँ पर अच्छी सी बनेगी। अभी अगला और लास्ट स्टॉक जो है वो है एरोबिंडो फार्मा। तो एरोबिंडो फार्मा में क्या है, थोड़ा सा मैं डेली टाइम फ्रेम में जाता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो ये वाले आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन है जो कि सपोर्ट का काम कर रही है। ट्रेंड लाइन ने यहाँ पर भी सपोर्ट लिया है, यहाँ पर 2-3 बार सपोर्ट लिया और एक अच्छी सी मूव भी दिखाई है। तो सिमिलरली आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर भी प्राइस ने सपोर्ट लिया है और यहाँ पर एक पैटर्न बना रहा है। कौन सा पैटर्न है, थोड़ा सा हम 4 आवर के टाइम फ्रेम में या फिर 1 आवर के टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर एक inverse head and shoulder pattern बन रहा है। मैं आपको ड्रॉ करके दिखाता हूँ, कुछ इस तरह से एक इनवर्स हेड एंड शोल्डर यहाँ पर पैटर्न बन रहा है। इसका एक फेक ब्रेकआउट हुआ, फिर से नीचे आ रहा है, एक अच्छा सा ब्रेकआउट इसने दिखा दिया है। पर अगर हम 4 आवर के टाइम फ्रेम में जाएंगे तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट लेवल है। तो अगर ये वाले लेवल का कल ब्रेकआउट होता है या फिर गैप अप ओपनिंग होती है तो ये यहाँ पर सपोर्ट का काम करेगा। तो इसके रिटेस्ट पे या फिर कोई भी पुल बैक देखकर एक अच्छी सी बाइंग अपॉर्चुनिटी बनेगी। और सिमिलरली यहाँ पर अगर फिर से रेजिस्टेंस फेस होता है और निफ्टी और बैंक निफ्टी अगर बियरिश होंगे तो यहाँ पर से एक अच्छा सा शॉर्ट का मौके भी यहाँ पर बनेंगे और यहाँ पर हम शॉर्ट के चांसेस लेने का ट्राई करेंगे। तो इतना सिंपल सा यहाँ पर सेटअप बन रहा है और यहाँ पर सिंपल तरीके से हमें इसको ट्रेड करना है। तो यही थे वो 5 सेटअप्स जो कि आने वाले वीक में अच्छा सा मूवमेंट दे सकते हैं, जो कि मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था। इसके सभी स्क्रीनशॉट मैंने अपने INSTAGRAM पे पोस्ट किए हुए हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। होप है कि आपको ये पूरा एनालिसिस पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड्स के साथ, ट्रेडिंग कम्युनिटी के साथ शेयर कर दीजिए।
और ऐसी आने वाले वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.